Hello and let remember Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India and renowned leader of Indian National Congress. Pandit Jawaharlal Nehru हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री थे और आज पंडित Jawaharlal Nehru की अट्ठावनवीं पुण्यतिथि है। प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए 27 मई उन्नीस ईस्वी को दिल का दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया था। पंडित Jawaharlal Nehru, इनकी आज डेथ एनिवर्सरी पर हम इन्हें याद करते हैं। पंडित Jawaharlal Nehru का जन्म 14 नवंबर अठारह सौ नवासी ईस्वी में प्रयागराज में भी हुआ था और बच्चे इन्हें प्यार से चाचा नेहरू कहकर पुकारते हैं। आज ही पंडित नेहरू की अट्ठावनवीं पुण्यतिथि पर स्मरण कार्यक्रम आयोजित किया गया है और इस दौरान सोनिया गांधी समेत कई कांग्रेस नेताओं ने उनकी समाधि पर शांतिवन पर श्रद्धांजलि अर्पित की है। इनका जो समाधि स्थल है ये शांतिवन है दिल्ली में। देखो, आज़ाद भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित Jawaharlal Nehru को भारतीय इतिहास में उनके अतुलनीय योगदान के लिए जाना जाता है। आज यानी 27 मई को देश भर में पूर्व प्रधानमंत्री पंडित Jawaharlal Nehru की पुण्यतिथि के रूप में याद किया जाता है और इस वर्ष जो 2022 है इनकी अट्ठावनवीं पुण्यतिथि है। इन्होंने देश के स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भूमिका निभाई थी। कश्मीरी पंडित समुदाय के साथ उनकी मूल की वजह से पंडित नेहरू बुलाए जाते हैं और भारतीय बच्चे उन्हें चाचा नेहरू के रूप में जानते हैं और इनके जन्मदिवस जो इनका 14 नवंबर है उसे बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। पंडित Jawaharlal Nehru और डिस्कस करते हैं। तो पंडित Jawaharlal Nehru का जन्म चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी ईस्वी को उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में हुआ था। इनके पिता मोतीलाल नेहरू पेशे से एक वकील थे और इनकी माता स्वरूप रानी थुस्सू एक कश्मीरी ब्राह्मण परिवार से थी। छात्र जीवन के दौरान उन्होंने आयरलैंड में हुए सिनफेल, सिनफेन आंदोलन में गहरी रुचि ली थी और उन्होंने कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से अपनी ग्रेजुएशन की थी। 1912 ईस्वी में विदेश से भारत लौटने के बाद ये राजनीति से जुड़कर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अनिवार्य रूप से शामिल हो गए। इनकी बड़ी बहन विजया लक्ष्मी संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली अध्यक्ष बनी थी और छोट, सबसे छोटी बहन कृष्णा हटी सिंह एक उल्लेखनीय लेखिका बनी और उन्होंने अपने परिवारजनों से संबंधित कई पुस्तकें भी लिखी थी। Jawaharlal Nehru महात्मा गांधी से काफ़ी प्रभावित थे। सन 1920-22 के असहयोग आंदोलन के सिलसिले में वे दो बार जेल गए थे। ये जो असहयोग आंदोलन था वो चौरी चौरा कांड के बाद बंद किया गया था। सितंबर 1923 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव बने। 1928 में उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता लीग की स्थापना की, जिसका मूल उद्देश्य भारत को ब्रिटिश साम्राज्य से पूर्णतः अलग करना था। ये इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना इन्होंने सुभाष चंद्र बोस के साथ मिलकर की थी। उन्नीस सौ उनतीस में पंडित नेहरू भारतीय राष्ट्रीय सम्मेलन के लाहौर सत्र के अध्यक्ष चुने गए थे और 1928 के कांग्रेस के ये जनरल सेक्रेटरी चुने गए थे और उन्नीस सौ उनतीस में प्रेसिडेंट चुने गए लाहौर सेशन के। और इसी सेशन के दौरान एक प्रस्ताव यही पास पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी और 26 जनवरी 1930 को लाहौर में Jawaharlal Nehru ने स्वतंत्र भारत का झंडा फहराया। अच्छा उन्नीस में चौथी बार कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए थे और इसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ चौवन तक और तीन बार इस पद के लिए चुने गए थे। ये टोटल छः बार कांग्रेस के अध्यक्ष रहे थे। गौरतलब है कि पंडित नेहरू ने भारत चीन संबंधों को बेहतर करने के लिए पंचशील या शांतिपूर्ण सहअस्तित्व के पाँच सिद्धांत दिए थे। ये टीटो के साथ इन्होंने मिलकर ये दिए थे और ये देश के सबसे अधिक लंबे समय तक 18 वर्षों तक सेवा देने वाले देश के पहले प्रधानमंत्री रहे। तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रधानमंत्री बन गए और ये अपनी मृत्यु सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ तक प्रधानमंत्री रहे। सत्ताईस मई उन्नीस सौ चौंसठ को दिल का दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया। नेहरू जो है कांग्रेस के अध्यक्ष बने उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस में चुने गए थे। 1942 में आंदोलन दौरान गिरफ़्तार किए गए थे, उन्नीस सौ पैंतालीस में छोड़ दिया गया था, रिहा हुए थे। अच्छा जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को आज़ादी मिलने पर भावी प्रधानमंत्री कांग्रेस का मतदान हुआ तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और आचार्य कृपलानी को सर्वाधिक मत मिले। किंतु महात्मा गांधी के कहने पर दोनों ने अपना नाम वापस ले लिया और Jawaharlal Nehru को प्रधानमंत्री बनाया गया। जब ये चुनाव हुए थे तो कांग्रेस कमेटी में से पंद्रह में से बारह वोटें सरदार वल्लभ भाई पटेल को मिली थी और तीन ने एब्सटेन किया था, टोटल पंद्रह में से। लेकिन फिर भी महात्मा गांधी के कहने पर Jawaharlal Nehru प्रधानमंत्री बनाया गया। नेहरू जी ने छह बार, पहली एक लाहौर के अधिवेशन की, उन्नीस सौ उनतीस की अध्यक्षता की, फिर लखनऊ 1936, फैजपुर उन्नीस सौ सैंतीस, दिल्ली उन्नीस सौ इक्यावन, हैदराबाद उन्नीस सौ तिरपन, कल्याणी उन्नीस सौ चौवन को कांग्रेस के अध्यक्ष पद को सुशोभित किया। अच्छा 1950 से 1955 तक भारतीय उपमहाद्वीप में शांति बनाए रखने के लिए इन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार के लिए ग्यारह बार नामांकन नामांकित किया गया और इस दूरदर्शी नेता को 1955 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इनकी किताबों में Discovery of India, Glimpse of World History और एक आत्मकथा, अपनी आत्मकथा, इन्होंने कई पुस्तकें लिखी हैं। अच्छा इन्होंने नाम में भी काफ़ी योगदान दिया। Jawaharlal Nehru ने जोसेफ ब्रोज़ टीटो और अब्दुल गमाल नासिर के साथ मिलकर एशिया और अफ्रीका में उपनिवेशवाद के खात्मे के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन की रचना की। नाम की स्थापना में इनका योगदान रहा। इसके बाद अन्य नेशनल मुद्दों में जैसे कोरियाई युद्ध का अंत करना, स्वेज नहर विवाद सुलझाना, कांगो समझौते, इन सब में इन्होंने मध्यस्थता की भूमिका निभाई। इन्होंने जो पुस्तकें प्रकाशित की हैं उनमें पिता के पुत्र पुत्री के नाम, पिता के पत्र पुत्री के नाम उन्नीस सौ उनतीस में, विश्व इतिहास की झलक, ग्लिम्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री ये 1933 में प्रकाशित हुई, मेरी कहानी एंड ऑटोबायोग्राफी 1936 में, भारत की खोज डिस्कवरी ऑफ इंडिया 1945 में, राजनीति से दूर इतिहास के महापुरुष राष्ट्रपिता और Jawaharlal Nehru वांगे, ये ग्यारह खंडों में विभाजित हुआ। अच्छा Jawaharlal Nehru के बारे में और देखो तो ये जनरल सेक्रेटरी बने थे आईएनसी के 1928 में और लाहौर सेशन के उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में अध्यक्षता की। इन्होंने इंडिपेंडेंस रेजोल्यूशन पास किया था under his presidentship at Lahore session.
और झंडा फहराया था। ये first prime minister Republic India रहे हैं सैंतालीस से चौंसठ तक। इनको हम आर्किटेक्ट ऑफ मॉडर्न इंडिया जानते हैं। इन्होंने किताबें लिखी हैं, इन्होंने author doctor of Panchsheel and believed in the policy of non alignment. इनकी किताबें discovery of India, glimpse of world history, a bunch of old letters, the unity of India, independence after India और दी वर्ल्ड। उसकी ऑटोबायोग्राफी है दी ऑटोबायोग्राफी। और बाद में 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को इनका दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। यही इनकी पुण्यतिथि थी। This is for the day. Thanks thanks for watching.